दोस्तो आज हम बनाएंगे बादाम और रोटी से हेल्दी ड्रेसिपी बहुती बड़िया रेसिपी बनने वाली हैं बच्चे बुड़े सब को पसंद आएगी और टीफिन हो ये फिर आफिस सब जगा आप दे सकते हैं इस रेसिपी को और दो दिन तक बना कर भी आप रख सकत हैं बीना दांत वाले भी इस रेसिपी को असानी से खा जाएंगे ना तो ये मिठाई है ना ही कोई पूरी सबजी तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी नमस्कार दोस्तो आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है दोस्तो आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को जाएब कर लिजिए और बेल का आईकन भी दबा दीजिए तकी आपको आने वाली सभी वीडियो की नोठिफिकेशन मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं अपनी हल्दी रसीपी बनाना बहुती बड़ीया रसीपी बनेगी आज की तो चलिए बनाते हैं आज की हल्दी रस आपने लेना है एक पैन गैस पर रफदे गरम होने के लिए और इसमें एक चमच से भी कम आपने गी डालना है तो इस तरीके से घी पिंगल चुका है अब जब घी पिंगल गया है तो इसमें डाल लेते हैं मुठी भर बादाम मुठी भर बादाम ही दोस्तों आपकी हेल्थ को बहुत सारे फायदे देंगे ये जो बदाम है आपने इनको सीम गैस पर रोस्ट करना है दोस्तों जो बदाम होते हैं इनके खाने से एक तो हमारा दिमाग तेज होता है हडिया हमारी कमजोर हो चुकी है उनमें भी जान ला देगी ये रेसीवी कॉलिस्टोल को कंट्रोल करने के लिए आप इनका सेवन कर सकते हैं घाओ कहीं बन गया है उसको भर सकते हैं आप बदाम को खा कर या फिर सूजन आ गई है आपकी बोड़ी में उसे भी सही कर सकते हैं हमारी इम्मिनिटी भी इससे बढ़ जाएगी और पाचन के लिए भी बहुत बढ़िया होते हैं बदाम वजन को कंट्रोल करने के लिए भी दोस्तों आप इस रेसीवी का सेवन कर सकते हैं हमारे हाट के लिए भी बहुत बढ़िया है ये रेसीवी तो इस तरीके से दोस्तो आपने बदाम को रोस्ट कर लेना है बस सीम गैस परास आपने इसको 2-3 मिनट इस तरह से रोस्ट करना है ये रोस्ट हो चुके हैं देखिए आप देख रहे हैं बस हमने इसको साइड रख देना है या फिर आप इनको किसी बरतन में निकाल कर रख सक मैं यहां 4-5 रोटी ले रही हूँ और इनको इस तरह से तोड़ ले यानि इसके टुकडे से बना ले ये देखे दोस्तो इस तरह से हमने टुकडे कर लिये हैं चोटे-चोटे टुकडे हमने कर लिये हैं तो देखे दोस्तो रोटी के हमने चोटे-चोटे टुकडे बना लिये आपने क्या लेना है मिक्सी जार मिक्सी जार में ये रोटी डालने सारी टुकडे की हुए और इसका इस तरह से आपने दरदरा सा पाउडर बनाना है ज्यादा पाउडर नहीं बनाना है बस इसको इस तरह से पीस लेना है मैं दिखा रही आपको इस तरह से आपकी रोटी हो ज चाहिए था, अब हमारे बादाम भी ठंडे हो चुके हैं, बादाम का हम पाउडर बना लेते हैं, उसी मिक्सिजार में डाल कर, तो देखे दोस्तों ये भी हमारा पाउडर रेडी है, अब क्या करेंगे, आपने जो रोटी के टुगडे थे, वो एक बाउल में डाल कर रख ले हैं, और इसमें डाल लेना है उपर से बादाम, वही पीसा हुआ बादाम, यानि बादाम का पाउडर, आप चाहे तो और दूसरे ड्राइफ फूर्स भी ले सकते हैं, जैसे काजू पिष्टा ले सकते हैं, अब दोस्तों क्योंकि हम इसको बहुत ही बढ़िया टेस्टी रे ले सकते हैं, या फिर इस तरह से शक्कर मिलती है, वो ले सकते हैं, वो अपने टेस्ट के अकोडिंग ले ले, कम जादा कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर ली है, एक अटोरी के करीब शक्कर, और दोस्तों इसको मिक्स कर लेते हैं, मिक्स करने के बाद इसमें डाल रही हैं आप आपने यहां पर देसी घी का ही इस्तेमाल करना है डाल डवगरा नहीं लेना है बस देसी घी डेसी घी डाल कर इसको मिक्स कर लेना है और उपर से डाल लेते हैं इसमें आधा कप उबला हुआ दूद आप मलाई भी ले सकते हैं या फिर दूद डाल सकते हैं दूद आपने इसको थोड़ा सा मसल लेते हैं ताकि हमारी बहुत बढ़िया रेसिपी बने अगर दोस्तों आपके पास मिक्सी जार नहीं है तो आप ये सारी रेसिपी हाथ से भी बना सकते हैं बस क्या होगा हाथ से थोड़ा सा टाइम लग जाएगा यानि रोटी को हमने बहुत मीमीम सा ब बच्चों को दे सकते हैं बड़ों को दे सकते हैं जिन लोगों के दाथ नहीं होते वो भी इसका सेवन असानी से कर सकते हैं और दोस्तों इस रेसिपी को खाकर आपको मजा जाएगा आपकी हडिया कमजोर हैं वो सही होंगी हडियों में जानला देगा ये नुस्खा और इम इ्ट्रेंंट्स भरपूर माता में होते हैं, प्रोटीन आईरं काफी माता में is में होता है, तो इसको खाने से हमें एनरजी भी भरपूर मिलती है। इस तरीके से दोस्तों आप ये रेशीपी घर में फटा-फट से. बना सकते हैं. तो दोस्तो आप कब बना रहे हैं इस तरह की रेसिपी आपको कोटोरी में खाना पसंद है या फिर इसके लड़ू से बना कर खाना पसंद है हमें कोमेंट बोक्स में लिखकर जुरूर बताना और वीडियो आपको कैसी लगी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ तक तक धन्यवाद